हेलो बच्चों बच्चों आज हम लेखन कौशल पर आधारित उपयोजित लेखन अर्थात राइटिंग स्किल के महत्वपूर्ण भाग निबंध लेखन में वर्णनात्मक निबंध लिखने का अभ्यास करेंगे। निबंध लिखते समय तीन विषय मुख्य होते हैं, आरंभ अर्थात प्रस्तावना, मुख्य विषय, अंत अंत अर्थात उपसंहार। प्रथम आरंभ में अर्थात प्रस्तावना में निबंध के विषय की भूमिका अर्थात जानकारी के बारे में लिखते हैं। दूसरा, मुख्य विषय में उस विषय से संबंधित प्रभाव, लाभ, हानियाँ इत्यादि की जानकारी लिखते हैं एवं उपसंहार अर्थात अंत में अपने सकारात्मक विचारों से निबंध का अंत करना चाहिए। बच्चों, आप किसी भी कक्षा विशेष में अध्ययन कर रहे हो या किसी विशेष स्तर का निबंध लिख रहे हो, निबंध लिखते समय हमें उस विषय की पूर्ण जानकारी सरल स्पष्ट भाषा में लिखते लिखने का प्रयास करना चाहिए। यही अच्छे निबंध का की पहचान होती है। अतः आज हम भारत के राष्ट्रीय पर्वों में से एक 15 अगस्त भारतीय स्वतंत्रता दिवस पर निबंध लेखन करेंगे। निबंध का आरंभ देखते हैं। भारत में प्रतिवर्ष स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त को मनाया जाता है। यह प्रत्येक भारतीय के लिए गौरव और उल्लास का पर्व होता है। 15 अगस्त 1947 को भारत ने ब्रिटिश साम्राज्य से आज़ादी पाई थी, अर्थात ब्रिटिश साम्राज्य से मुक्त होकर स्वतंत्रता प्राप्त की थी और इस दिन को हम स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं। इस दिन हमारे भारत के प्रधानमंत्री दिल्ली के लाल किले पर झंडा फहराते हैं और प्रत्येक भारतीयों को राष्ट्र के नाम संदेश देते हैं। इस दिन सभी सरकारी, अर्ध सरकारी, निगम एवं प्रशासनिक कार्यालयों में राष्ट्रीय ध्वज फहराया जाता है और राष्ट्रगान गाया जाता है। 15 अगस्त का दिन उन शहीदों को स्मरण करने का दिन है जिनके बलिदान की वजह से हम सभी आज़ाद भारत में सांस ले रहे हैं। आप सभी स्वतंत्रता सेनानियों को जानते ही हैं। देखिए आपके स्क्रीन पे बहुत सारे स्वतंत्रता सेनानियों के फोटो दिख रही है। अतः यह दिन उन वीर शहीदों को समर्पित है।
15 अगस्त के कुछ दिनों पहले से ही भारत की तीनों सेनाएँ, जल सेना, थल सेना और नभ सेना पहले से ज़्यादा मजबूत और एकजुट हो जाती हैं। स्कूलों और कॉलेजों में प्रतिवर्ष 15 अगस्त के दिन बहुत सारे सांस्कृतिक और देशभक्ति से जुड़े कार्यक्रम भी आयोजित किए जाते हैं। जिस प्रकार इस कोरोना काल में आप सभी अपने घरों से ही ऑनलाइन स्वतंत्रता दिवस के अनेक कार्यक्रम से जुड़े एवं इस राष्ट्रीय पर्व को हर्षोल्लास के साथ मनाया। अब हम निबंध के अंत की तरफ अर्थात उपसंहार की तरफ चलते हैं। अतः हमें भी एक जिम्मेदार नागरिक बनकर अपने तिरंगे का सम्मान करना चाहिए, अपने देश को साफ स्वच्छ रखकर उसके सभी नियम कानूनों का पालन करना चाहिए और देश के प्रति अपने कर्तव्य को जरूर निभाना चाहिए। इस प्रकार आज हमने सीखा कि 15 अगस्त कब मनाते हैं, क्यों मनाते हैं, भारत के इतिहास में इसका क्या महत्व है। अब आप अपने उत्तर पुस्तिका अर्थात नोटबुक में निबंध को लिखें एवं अन्य विषयों पर भी अच्छा निबंध लिखने का प्रयास करें। बच्चों, आजकल कौन से त्योहार की महाराष्ट्र में धूम चल रही है? हाँ, गणेश उत्सव की। अतः वर्णनात्मक निबंध में गणेश उत्सव पर निबंध अपने शब्दों में कुछ मुख्य बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए लिखें, जैसे यह त्यौहार कब मनाते हैं, कैसे मनाते हैं, कहाँ मनाया जाता है और पर्यावरण संबंधी किन किन बातों को ध्यान रख करके हमें इस त्यौहार को मनाना चाहिए। धन्यवाद।